अब हमारी आती है प्रनायम के बारी क्योंकि टाइम लिमिटेशन है थोड़ी सी बहुत जादा ठीक है तो प्रनायम के बार बैट जाओ अराम से बैक को स्ट्रेट रखो दोनों पैल नीचे वह आ रहे हैं आप बैट जाइए दोनों पैल नीचे शांत बिल्कुल दोनों हाथ आपके नीज के उपर आखे बंद आपकी कपाल बाती किस-किस को आता है वेरी गुड नहीं वो कर देंगे चलिए तो इसमें करना क्या है जिसको नहीं आता उसको एक टेखनीक बताता हूं अपने एक हाथ पेट पे रखो ठीक है एक हाथ पेट पे रखेंगे कपाल बाती में हमें सिर्फ एक्जेल पर फोकस करना है इन्हेल के बारे में हमें सोच नहीं नहीं है और वह भी नॉस्ट चलिए ज्यानमुद्रा लगाईए इस तरीके से लगा ली सभी ने यह जो टिप है ना बहुत लोग इस तरीके से लगा लेते हैं वो नहीं होती यह दो टिप है इनको टच कीजिए आपस में प्रेस कीजिए और अगर आप सीरियसली हमारे शरी में 72,000 नाडिया होती है ठीक है सीरियसली अगर आप इनको प्रेस करेंगे और अपने घुटनों पर रख लीजिए आराम से आखे बंद करके इन पर फोकस कीजिए आपको नाडी की टिप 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 वो आपको महसूस होगी जब वो आपको महसूस होने लेगे सपोर्ज आ तो बैक स्रूइट कीजिए चिन बिल्कुल मतब आई लेवल पर रखिए अपने चिन को एन जानमुद्रा लगाके 30 सेकिंड का एक साइकल करेंगे कपाल भाती का पहले करने से पहले सबी लोग फोकस कीजिए अपने टिप पे महसूस कीजिए उस नाडी की बीट को अराम से म्यूजिक का कोडिनेशन आपको दिया हुआ है फोकस करने के लिए बाहर से सब जगह से दिमाग हटा लीजिए बिल्कुल शान्त एक लंबी गहरी श्वास लीजिए अराम अराम से उसको छोड़िए अब जिनकी जिनको बीट सुनाई दे रही है वो भी नहीं सुनाई दे या वो भी कपाल भभाती स्टार्ट करेंगे एकसेल के साथ नैस्स्तल से एकसेल करेंगे वर्सफुली श्वाजिगेक सेक इजिए एकस त्यृट कीजिए वन बॉन टू वरई गुड थिवर्ट त्री फॉर फाइव सिक्स स्वें कीट एट नाइन टन एलेवन 12, 13, 14, shoulder बिलकुल, relax, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, and 30. रिलाक्स आखे बंदी रहेंगी, अब आपकी आखे तब ही खुलेंगी जब मैं बोलूँगा, ये 5-10 मिनट मुझे दे दीजिए, बिलकुल अपने शरीर के बारे में सोचे, अपने शरीर से जुबने की कोशिश कीजिए, दुबारा से एक बिना आवाज किये, एक लंबी गह पहरी श्वांस लेंगे, श्वांस लेने की आवाज आपके कानों तक भी नहीं पहुंचने चाहिए, और इनहीलिन डीप रहेगी, डीप याने की कम से कम 5 सेकंड तक इनहील कीजिए, खुल्ड कीजिए, 5 सेकंड, 1, 2, 3, 4, and 5, स्लोली स्लोली चार सेकंड में एक्जिल कीज कीजिए, चार सेकंड में एक्जिल कीजिए, आंके बंद ही रहेंगे आपकी, 10 सेकंड होल्ड करेंगे, इनहील कीजिए, स्टार्ट कीजिए 5 सेकंड तक, 1, 2, करते रहें इनहील, 3, 4, and 5, hold it for 10 सेकंड, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10, 5 सेकंड में एक्जिल, स्लोली स्लोली बहुत कंट्रोल के साथ, 1, 2, 3, 4, 5, relax, आंके बंद ही रहेंगे आपकी, आपने आप से जोड़े रहेंगे, सब चीज की टेंशन को हटा दीजिए अपने शरीर से, अब धीरे से, हम अनुलोम विलोम प्रणायम के प्रैक्टिस करेंगे, अनुलोम विलोम, एक हाथ उठाएंगे, अपनी फेस के पास लेके जाएंगे नॉस्टल के पास, अंगूठा रखेंगे राइट नॉस्टल पर, राइट नॉस्टल को ब्लॉक करेंगे, लेफ नॉस्टल से इनहील करेंगे, लंबा गहरा, अब जिस नॉस्टल से इनहील किया, उसको ब्लॉक कीजिए, अच्छे से दबाईए, और अधर नॉस्टल से एक्जेल कर दिजिए, अब जिस से एक्जेल किया, उसी से वापस इनहील कीजिए, ब्लॉक कीजिए, दूसरी नॉस्टल से एक्जेल, सभी को समझ में आ गया, द और यहां आग्या चक्र पर रखेंगे फोकस के लिए अब जब राइट को ब्लोक करना होगा तो अंगुटे से लेफ्ट को ब्लोक करना होगा तो लिटल फिंगर से ठीक है समझ में आ गया चलो दो मिनिट तक बिना आवास किये हाँ इसको बहुत हलका सा टश्ट करके रखेंगे ताकि आपका फोकस आगया चक्र पर बना रहे हैं अगर आप नहीं करना चाहते तो कोई शू नहीं है ठीक है चले इस तरीके से अपनी हाथों की मुद्रा बनाईए दो स सेगेंड तक और एक चीज ओर आपको बहुत अच्छा फील होगा ब्रीट को बिना आवास किये लेना यह नहीं करना ठीक है बीप इनहेल कम से कम तीन सेक्रिट तक ब्रीट को इनहेल करना है इस तरीके से ठीक है फॉलो कीजिएगा ब्रीट को जब आप ले रहे हैं सास को तो उसको आतě हुए महसूस कीजिए कि वह बहर से मेरी नौसल से होता हुआ अंदर जा रहा है और यहाल तकह का रहा और जब एक्जेल करेंगे तब तो यहां से उसको महसूस कीजिए, नॉस्तल से बाहर आ रहा है, कोई चीज है ना जो अंदर जा रही है, नॉस्तल से होते हुए और बाहर आ रही है, उसके साथ बहने की कोशिश कीजिए, बहुत मज़ा आएगा, चलिए, जब आपका हाथ पेन करने लगे, तो हाथ दूसरा यूज कर सकते हैं, 1,2,3, start, eyes close, back straight एक दम, spine बिल्कुल सीधी, आपकी प्राण वायू जो है, वो आपकी spine के, spine से होते हुए बहती है, तो spine बिल्कुल सीधी, सब की spine को straight करो, अगर किसी की नहीं है, तो male की, आखे बंद रहेंगी सब की कोमलता के साथ, पैर कोई क्रॉस नहीं करेगा, यह easy है, बिल्कुल शान्द करते रहेंगे, स्वांस को और लंबा गहरा करते रहेंगे, लंग्स को अच्छे से भरेंगे, अपने फेफडर को oxygen से बहुत अच्छे से भरेंगे, करूप्स को अच्छे से भरेंगे, करूप्स नहीं करेंगे, यह रहेंगे, यह रहेंगे, यह रहेंगे, प्रणायम करते करते म्यूजिक की साथ जुड़ेंगे हाग्या चक्र जो की हमारा दोनों एबरोस के सेंटर में होता है अब आप ब्रीद को थोड़ा थोड़ा होल्ड करने की कोशिश करेंगे ब्रीद को होल्ड करने की कोशिश कीजिए आपने शुआस लिया होल्ड किया देन दूसरी नॉस्टल से हम उसको एक्जेल कर देंगे लेफ्ट नॉस्टल से एक्जेल करने के बाद रिलेक्स हाथ नीचे आखे बंद आखे बंद ही रहेंगी म्यूजिक के साथ अपने आपको कोडिनेट करो इमाजिन करो कि आप एक खुबसूरत से जंगल में है बहुत खुबसूरत खुबसूरत फूल चिडियां बाकी पक्षियों के चहचाने की आवाज आपको वहां महसूस हो रही है बर्फ से ढखे पहाड कुछ पहाड हरे भरे आप शान्त वहां किसी नदी के किनारे बैठ कर ध्यान मेडिटेशन कर रहे है नदी अराम से बह रहे है सुकून वास्तव में जो सुकून है आपको वहां मिल रहा है बिल्कुल अकेले अपनी आत्मा अपने शरीर के साथ आप बैठे अपने ही शरीर से जुड़े हुए हैं वहां पर इमेजन कीजिए मैं आपको इंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ तो अब क्या करेंगे हैं अपने दोनों चारों उंगलियों को अपनी आँखों पर रखेंगे अराम से ढक लीजिए अपनी उंगलियों से अपनी आँखें बहुत कोमलता के साथ कोई दवाव नहीं आपने भवरे की अवास सुनी होगी या ओम चैंटिंग में जो लास्ट में हमिंग होती है आपने वो भी कभी सुनी होगी या की होगी नॉसल से डीपली इनहेल करेंगे और अपने गले से वो अवास को जनरेट करेंगे और अपने पूरे फेस अपने अंगूटों से अपने कान को भी बंद कर लीजिए लेकिन वो तब मेरी आप बात सुनने के बाद ठीक है इसके बाद इनहेल किया and then sound आपको ये करना है तो जब अपने अंगुटों से कान को टाइटली बंद करेंगे बिल्कुल टाइटली और आप इस आवाज को जनरेट करेंगे तो आप अपने गले पर अपने फेस पर अपने दिमाग में अपने पूरे मस्तिश्क में उस वाइबरेशन को फिल कीजिए ठीक है यह थेरेपी आप पक्षियों की आवाज को हमेशा आने दो रिलैक्स आखे बंद दोनों हाथ गुटनों पे आखे बंदी रखो दोबारे से ज्ञानमुद्रा लगाएंगे अपने अंगुठे और फर्स्ट फिंगर को टिप को टच करेंगे पूरा जो ओफिस है वो एक साथ कोडिनेट करेगा अपने ओम चैंटिंग को ठीक है तो आप देखना जब एक साउंड से दूसरे साउंड में जब कोडिनेट होता है तो एक अलग सी वाइब्रेशन आपके थ्रोट को भी फील होगी ठीक है चले लंबी गहरी श्वास यह होता है थ्री पार्ट्स में डिवाइड होता है अ ओम ठीक है तो शुरू कैसे करेंगे अ ओम ठीक है चले स्टार्ट कीजिए आखे बन इन्हेल आखे बन लौदर louders deep inhale again louder oh रिलाक्स, क्लोज यूर आईज, दोनों हाथ नमस्कार मुद्रा में, सबसे पहले अपने माता पिता को परणाम करेंगे, अपने इश्वर को परणाम करेंगे, अपने गुरुओं को परणाम करेंगे, और इस दुनिया का सबसे बड़ा परणाम और थैंक्यू अपने शरीर को देंगे, जो कि स्वस्थ है, आपके साथ है, और हम प्रार्थना करेंगे और प्रॉमिस करेंगे अपने आपसे कि हमेशा अपने शरीर को स्वस्था रखने के लिए कुछ न कुछ हम करते रहें क्योंकि यह स्वस्था रहेगा तो आप हैं इस चीज को ध्यान रखिएगा दोनों हाथों को रब करो आपस में फास्ट इसका भी रिजन बताऊंगा क्यों रब करते हैं दबा के अच्छे से हतेलियों को दबा के रब कीजिए जब तक हीट जनरेट ना हो जाए अच्छे से और फास्ट अपनी आखों पर हतेलियां और चहरे पर उंगलियां इस गर्माहट को महसूस कीजिए एक अच्छा सा सर्कुलेट करते हो अपने फेस को मसाज दीजिए अपने पूरे अराम से आँके कोल सकते हैं आँकों को बिलिंक कीजिए हलका हलका सा बिलिंक कीजिए अपने आइबोलS को right to left left to right 360 degree गुमाईए दोनों साइट ठीक है अपने हाथों से इस तरह अपने सर को complete सर को हलका हलका सा प्रेस कीजिए कंप्लीट सर को फिर गर्दन को क्रोस एंड करते हुए शोल्डर्स को टाइटली भीची अपने आपको दैन नीचे आते हुए बाइसेप्स और ट्राइसेप्स फोर आम्स रिस्ट अपने उंगलियां दैन मनी बंद को थोड़ा सा एक्टिव कीजिए दैन रिवर्स अपनी पा वान ट्री तन वान ट्री ठीक है पूरी बोड़ी को प्रेस करते हुए बैक को प्रेस करेंगे दन हीट थाइज नीचे की तरफ जाते हुए अपने काफ मसल्स को और अपने पैरों को ठीक है यह रास्ट में माइफ्यवरेट अगल आपको आप वी इसको बहुत पसंद त्री टाइम्स या उससे भी ज्यादा ठीक है सब खुल के खुल के किसी की कोई परवार नहीं करने ठीक है चलो बैटे बैटे चेर पर कैसे करेंगे नीची की तरफ जुख जाईए और यहां से हाथ उठाते हुए हसते हुए वान टू त्री लाउडर अगें डाउन वान टू त्री लाउडर अगें डाउन वान टू त्री लाउडर बश्रा जब तक नेच्छनल असी ना है रिए फट किसी के बाप से चैरदर ना है हमत्तू त्री लाउडर चालिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू सो मच थैंक्यू सो मच आप अच्छा फील हुआ होगा ठीक है आप डेली रूटीन में इन चीज़ों को एड़ कर सकते हैं आदा गंटा पंदरे में 20 मिनिट आप क्योंकि यह तो मैं बीच-बीच में इंस्ट्रक्ट कर रहा था तो इसलिए में टाइम थोड़ा जादा गंजूम हो रहा था जब आप एक आशन से दूसरे में अचन करना वो भिन्यास होता है और राइसन को करना वह योग-असन होता है ठीक है तो आप विन्यासे की तरह फ्लों में करता हूए पंद्रह-20 मिनिट में आपने शेडनगील को बहुत हीजीली ठीक है और आप बीमारियों से दूर रह सकते हैं क्यो लीजिए ऐसे ही खुश रहिए मुस्कुराते रहिए और योग करते रहे धन्यवाद